सब्सक्राइब अवर चैनल सो इससे पहले हमने दो वीडियो के टेनरी पे अपलोड कर दिये हैं प्लेलिस्ट की लिंक आई बिटन में दे दिया वहाँ से जाके चेक आउट कर सकते हैं आज के इस वीडियो में हम देखेंगे शेप ओफ दा कोमन के टेनरी कोमन के टेनरी जिसक देखें हमने लास्ट वीडियो में यहां से के टेनरी की कार्टिशन एक्विशन फाइंड आउट की थी कार्टिय समीग्रम y एकुस टू सी कोस हाइपरबोलिक x अपॉन सी हमने यहां से फाइंड आउट की थी तो इसको अगर हम सिंप्लिफाई गले c by 2 तो हम पहले लिग देखें हैं यहां से कोस हाइपरबोलिक थिटा गो कोस हाइपरबोलिक थिटा गो एक्सपॉन्चर थिटा प्लस एक्सपॉन्चर माइनस थिटा डिवाइड बाई टू लिखाया जाए तो उसे फॉर्मेट में अगर लिखें तो यह है एक्सपॉन्चर एक्सपॉन्चर यहां पर value substitute किए है तो इसको expand कर देते हैं expand करेंगे exponential theta को तो exponential theta को अगर हम expand करेंगे तो value क्या आएगी 1 plus theta plus theta square divided by 2 factorial plus theta cube divided by 3 factorial and then so on तो अगर हम यहां से इसमें value replace करें तो y equals to क्या जाएगा c by 2 इसको आगे simplify करें so 1 plus 1 by 1 plus यहां से अगर expansion minus theta देखे expansion minus theta हमारे पास क्या आएगा 1 minus theta plus theta square divided by 2 factorial आ जाएगा minus theta cube divided by 3 factorial आ जाएगा and then so on हमारे पास यहां से value आती जाएगी so यहां से plus theta minus theta से cancel out हो जाएगा जब दोनों गlor legislators unity square minus theta cube से cancel out हो जाएगा so यहां से स्रेफ हमाले पास theta की even terms बची으 थिटा की इवन पावर जब जब है तब तब हमारे पास value आ रहे है तो दोनों मर्ज हो जाएगी तो overall value हमारे पास क्या आ जाएगी यह आ जाएगा हमारे पास यहाँ से 1 प्लास 1 2 होगा तो 2 हम अगर यहाँ से common और ले लेते हैं तो यह आ जाएगा हमारे पास 1 divided by 2 factorial theta square theta square को हम क्या लिख रहे हैं हाँ से theta square का मतलब होगा theta equals to exponential x by c आ रहे है तो x by c का square plus 1 by 4 का square आएगा और power जब भी है cancel out होगी x by c की power 4 आगे and then so on हमारे पास यहाँ से value आ जाएगी तो अब अगर हम यहाँ से देखें 2 से 2 तो हम cancel out कर देंगे इनको simplify करने के लिए और अगर आगे हम simplify करें यह value आएगी c plus x square divided by आ जाएगा हमारे पास 2 c आगे हाँ से because of 1 c से 1 c भी cancel out होगी हम plus next value आएगी x की power 4 divided by 24 c cube आ जाएगे and then so on values आएगी अब हम जानते हैं c हमारे पास x की comparatively बहुत बड़ा है c is much greater than x तो यहाँ से x की comparative अगर ही जादा बड़ा है तो जहां जहां हमारे पास x की values divided by c की powers आ रही है तो c की powers हमारे पास जादा होती जाएगी तो उस value को हम neglect कर सकते हैं क्योंकि x c की value हमारे पास x की comparative बहुत जादा है तो इसको हम approximately यहाँ से लिख सकते है y equals to आजाएगा c plus x square divided by 2c higher powers को हमने neglect कर दिया है यहाँ से इसको अगर हम आगे simplify करें तो value हमारे पास यहाँ से क्या आजाएगी cross multiply कर देते है x square approximate equals to आजाएगा हमारे पास 2c into y minus c यह आगे हमारे पास यहाँ से ह type equation किसके similar बन रही है यहाँ से ह Jeżeliтыוס हमारे पास बन रही है यह बन रही है हमारे पास parabola की similar बरवले की similar है यहाँ से हमारे पास और यह हमारे पास परवले y x के respective वे symmetric है y x इसके prospective में ही हमारे है वाई्यक के साव्य सम्मित हो गया साथ की यहाँ से इसका catenary का x आय है यहां से एक्स्त बने during का हमद्द सिर्श वि盛 बंदू अगर हम यहां से रेखें और यहां से इसका lawist point c है हमारे पास इसका नाभी लंब अगर हम find out करेंगे नाभी लंब बन रहा है हमारे पास 2C यह आएगा इसका नाभी लम जिसको हम C की value simplify करेंगे T0 divided by W यह आ रहा है हमारे पास यहां से इसका नाभी लम यह बन रहा है यहां से हमारे पास साथ ही अगर हम यहां से देखें इसके लिए हमने यहां से यह कैटेनेरी कुछ इस तरीके से बनाई है यह है हमारे पास यहां से यहां से यह जो दूरी आएगी हमारे पास इस point को A नाम दे और इस point को B अगर नाम दे A और B के बीच की जो दूरी है A और B के बीच की दूरी हमारे पास विस्तरती कहलाएगी विस्तरती को ही हम यहां से कहतना है Span यह अगरी हमारे पास यहां से विस्तरती और यहां से A और B की 36 रेखा से सिर्ष से गहराई जो आएगी यह हमारे पास इसकी जो गहराई बनती है यह बिंदू C अगर lowest point ले तो C से हमारे पास यह जो गहराई है इसे हम कहेंगे sag sag या फिर जोल catenary का जोल या catenary का sag इसे ही आन्मन कहते हैं यहां से कुछ इसी तरीके से यह x axis लेते हैं यह हम यहां से y axis लेते हैं यह हम यहां से origin लेते हैं तो यह है आगया हमारे पास a और b के बीच का distance span हो गया और यहां से a b की c से यहां से जो गहराई है इसे कहेंगे sag आन्मन या फिर जोल तो यहां से हमने यह basic properties पढ़ी है I hope you understand the explanation Thanks for watching